हेलो, मैं हूं नीतू कुमार और आप देख रहे हैं E24 का Facebook पेज और यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे Biswajit की। जी हाँ, बंगाल चुनाव में Biswajit की भी चर्चा है क्योंकि हाल ही में वो बीजेपी से जुड़े हैं। बहुत सारे एक्टर एक्ट्रेसेस जो हैं बांग्ला फिल्मों के, वो कई तरह की राजनीतिक पार्टियों से जुड़ रहे हैं और उसमें से एक नाम Biswajit का भी है। Biswajit जो है साठ के दशक के मशहूर एक्टर रहे हैं। साठ के दशक के रोमांटिक हीरो के तौर पर उनकी छवि रही। उन्होंने आशा पारेख, मुमताज, वहीदा रहमान समेत कई एक्ट्रेसेस के साथ काम किया। आशा पारेख के साथ उनकी फिल्म आई थी मेरे सनम, जो कि हिट रही थी। फिल्म के गाने बहुत पसंद किए गए थे। दो कलियां उनकी फिल्म आई थी, वो भी बहुत फिल्म जो है शानदार रही थी, फिल्म अच्छी चली थी। किस्मत फिल्म भी उनकी लोगों ने देखी और उनको फिल्म को बहुत सराहा गया। तो साठ के दशक में कई सारी फिल्में आई और कई सारी फिल्मों में जो है उन्होंने बतौर लीड एक्टर काम किया और सत्तर के दशक में जो है उनका करियर धीरे धीरे ढलान की तरफ चला गया। Biswajit के बारे में ये कहानी है कि नाइनटीन सिक्सटी नाइन में उन्होंने Rekha के साथ एक फिल्म की शूटिंग की थी, दो शिकारी वो फिल्म का नाम था। और इस फिल्म में Rekha को बिना बताए ये आरोप लगाया जाता है कि पाँच मिनट का लंबा स्मूचिंग सीन जो है वो शूट किया गया था। Rekha सेट पे पहुंची थी तो उनको बिल्कुल इस बात का अंदाजा नहीं था कि उस सेट पे उनके साथ इस तरह का कुछ होगा। उन्हें ये बताया गया था कि एक रोमांटिक फिल्म है, रोमांटिक सीन्स होंगे, लेकिन किसिंग सीन्स के बारे में उनको नहीं पता था। और कहा जाता है कि इस फिल्म को लेकर बहुत विवाद हुआ था और करीब दस साल तक ये फिल्म जो है सेंसर बोर्ड ने इसको रिलीज नहीं होने दिया था। नाइनटीन सेवेंटी नाइन में ये फिल्म जो है सिनेमा घरों में आई थी। तो इस फिल्म को लेकर जो है Biswajit भी विवादों में आए थे। हालांकि उनका ये कहना था कि फिल्म के निर्देशक ने उनसे जो कहा था वो उन्होंने किया। आपको बता दें कि Rekha और Biswajit के अफेयर के चर्चे भी जो है वो रहे थे। आपको बताएं Biswajit के जो है उन्होंने दो शादियां की थी। पहली पत्नी उनकी रत्ना मुखर्जी थी और दूसरी उनकी पत्नी जो है ईरा चटर्जी। आपको ये बताएं कि उनके बेटे प्रसन्नजीत भी जो हैं वो बंगाली फिल्मों के बड़े एक्टर रहे हैं। हिंदी फिल्मों में भी उन्होंने किस्मत आजमाया, लेकिन वो चल नहीं पाए थे। जिस दौर में Biswajit Bollywood में काम कर रहे थे वो दौर जो है धर्मेंद्र का था। उस दौर में जितेंद्र जो है Bollywood फिल्मों में आ गए थे, देवानंद जो है वो छाए थे। तो साठ के दशक में जो है बहुत सारे रोमांटिक एक्टर्स थे। उस दौर में शम्मी कपूर का फिल्मी पर्दे पर जलवा था। ऐसे में बहुत टफ कंपटीशन था। राजेंद्र कुमार उस दौरान बहुत जुबली कुमार कहलाते थे। तो ऐसे में उनके लिए बहुत टफ कंपटीशन था और वो जो है अपना एक्टिंग करियर जो है बहुत लंबा नहीं खींच पाए। Bollywood में जब Biswajit की फिल्में फ्लॉप होनी शुरू हुई तो उन्होंने टॉलीवुड का रुख किया। वहां उन्होंने कई फिल्में बनाई, फिल्मों में काम किया, फिल्मों में डायरेक्शन किया, उन्होंने गाने तक गाए, उन्होंने संगीत भी बनाया। तो मल्टीटास्किंग काम जो है उन्होंने किया और विश, Biswajit जो है उसके बाद से लंबे समय तक बंगाली सिनेमा से जुड़े रहे और बहुत बाद Bollywood से उनका नाता जो है करीब करीब कट गया। राजनीति में भी उनका आना हुआ दो हज़ार चौदह में तृणमूल कांग्रेस की टिकट पर उन्होंने चुनाव लड़ा था, लेकिन वो चुनाव हार गए थे और अब वो जो है बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। बीजेपी के जरिए जो है Biswajit अपनी राजनीतिक करियर को चमकाना चाहते हैं। आपको बता दें कि दो हज़ार बीस के शुरुआत में ही उनको जो है Indian personality of the year का अवार्ड दिया गया था इंडियन फिल्म फेस्टिवल में। तो Biswajit को Bollywood में तो बहुत ज़्यादा जो है अवार्ड्स नहीं मिले, कुछ इतना उनके काम को नोटिस नहीं किया गया, लेकिन बहुत सालों बाद जो है भारत सरकार ने उनके काम को सराहा और उनको जो है अवार्ड दिया।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप entertainment की कोई भी खबर मिस ना करें। चाहे Bollywood और टीवी से जुड़ी बिग न्यूज हो या स्टार्स का लाइफस्टाइल, बी टाउन की कोई पार्टी हो या सेलिब्रिटीज की डेटिंग, फिल्म और टीवी इंडस्ट्री की gossip हो या कंट्रोवर्सीज, हर वीडियो मिलेगा E twenty four पर। तो फिर धमाकेदार entertainment के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए E twenty four.